यूँ ही नहीं होती है बेचैनी और घबराहट, इसकी असली वजह आपके शरीर के अंदर छिपी है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my channel Homie Tips. कुछ लोगों के साथ ऐसी दिक्कत अक्सर होती है कि वे तुरंत परेशान, एंजाइटी या पैनिक अटैक से जूझते हैं। उनकी इस मानसिक स्थिति के कारण उन्हें कई तरह की मेंटल हेल्थ से गुजरना पड़ता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कुछ लोगों को जो तुरंत इस तरह की बीमारी होती है, उनके शरीर में एक खास विटामिन की कमी होती है। इस खास विटामिन की कमी के कारण उन्हें मानसिक परेशानी, एंजाइटी और पैनिक अटैक की परेशानी होती है। शरीर में विटामिन की कमी एंजाइटी और पैनिक अटैक का कारण होती है। यह बात सुनकर आपको लग रहा होगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो आइए बताते हैं कि सबसे पहले आप जान लीजिए कुछ विटामिन ऐसे हैं जिन्हें खाने से आपका ब्रेन काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता है। यह आपके ब्रेन के काम करने के तरीके को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करता है। साथ ही साथ यह आपके हॉर्मोन्स को भी काफ़ी ज़्यादा असर डालता है, जिसके कारण डिप्रेशन की बीमारी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। लेकिन सवाल यह उठता है कि वह कौन सा विटामिन है जिससे ब्रेन पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन लोगों को शरीर में विटामिन डी थ्री की कमी होती है, उन्हें बहुत जल्दी जल्दी घबराहट होने लगती है। यह ऐसा विटामिन है जो मेंटल हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। दरअसल विटामिन डी दिमाग में न्यूरोस्टेरॉइड की तरह काम करता है और यह एंजाइटी और डिप्रेशन को कंट्रोल करने का काम करता है। जब शरीर में इसकी कमी होती है तो इस तरह की समस्याएँ अक्सर हो सकती हैं। इसके कारण नींद से जुड़ी समस्याएँ भी हो सकती हैं। विटामिन डी की कमी से बचना है तो आपको कुछ चीज़ों को अपने लाइफस्टाइल में शामिल करना पड़ेगा। सबसे पहले आप सुबह के वक्त उठकर धूप में कुछ देर बैठें। दूसरा, आप अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन डी को शामिल करें, जैसे अंडा, दूध, बादाम और ड्राई फ्रूट्स। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जब शरीर में विटामिन डी थ्री की कमी होती है तो सेहत बुरी तरह से प्रभावित होती है। मूड स्विंग्स, डिप्रेशन के कारण विटामिन डी की कमी होती है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much friends.